Welcome to new lesson. अगर आपको याद हो तो आपने, अ, जब हमने यूट्यूब एड्स पढ़ी थी और डिस्प्ले एड्स पढ़ी थी तो वहां पे एक हमने चीज देखी थी प्लेसमेंट, राइट। प्लेसमेंट इज आपकी एड कहां कहां शो हो रही है, ठीक है। अब सपोज करो आप डिस्प्ले एड चला रहे हो या यूट्यूब एड चला रहे हो बेस्ड ऑन कीवर्ड या टॉपिक, है ना, तो आपकी एड बहुत जगह नजर आ सकती है। अगर आप यूट्यूब एड चला रहे हो या डिस्प्ले एड चला रहे हो बेस्ड ऑन प्लेसमेंट, तब तो आपकी एड वहीं वहीं नजर आएगी जो जो प्लेसमेंट आपने सेलेक्ट की है, राइट। बट अगर आप यूट्यूब एड या डिस्प्ले एड चला रहे हो बेस्ड ऑन कीवर्ड या बेस्ड ऑन टॉपिक, तो आपकी एड बहुत जगह नजर आ सकती है, ठीक है। तो उसमें से बहुत जगहें ऐसी होंगी जो कि आपके बिजनेस के लिए रेलेवेंट ना हो, तो आप उन उन जगहों को क्या कर सकते हो, आप उन उन जगहों को एक्सक्लूड कर सकते हो, अपनी campaign से हटा सकते हो, ठीक है। अब ये काम कैसे होगा देखो, अब यहां आप देख सकते हो मैं एक campaign में हूं, राइट, और इधर आप जाओगे तो यहां देखो आपको दिखेगा प्लेसमेंट, राइट, प्लेसमेंट। अब मैं इस प्लेसमेंट में जाता हूं तो यहां पे देखो मेरे को तीन चीजें दिख रही हैं। पहला प्लेसमेंट, दूसरा वेयर एड्स शोड। अब देखो यहां प्लेसमेंट में कुछ क्यों नहीं आ रहा, इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि मैंने कोई प्लेसमेंट सेलेक्ट नहीं की। मैंने फेसबुक, मैंने सॉरी गूगल को ये नहीं बताया कि भैया गूगल मेरी ये एड इन इन वेबसाइट पे दिखाओ या मेरी ये एड इन इन वीडियोस पे दिखाओ, तो इसलिए प्लेसमेंट शो नहीं हो रही। मैंने कीवर्ड पे, ये रीमार्केटिंग एड है, है ना, तो जस्ट मैंने उन उन लोगों को दिखा रहा हूं जो मेरी वेबसाइट पे विजिट किए हैं। तो यहाँ पे दूसरी चीज है वेयर एड्स शोड, ये आपको दिखा रहा है कि एग्जैक्टली एड दिखी कहां कहां, that is where ads showed. और तीसरी चीज है एक्सक्लूजन्स की, जो जो वेबसाइट्स मैंने एक्सक्लूड की हैं कि भैया इन इन वेबसाइट पे मेरी एड नहीं दिखाना, तो एक्सक्लूजन अभी कुछ नहीं है, बट यहाँ पे है वेयर एड्स शोड कि मेरी एड दिखी कहां कहां। अब सपोज करो यहाँ पे एक जगह दिख रही है मेरी एड, क्या है ये, कैम स्कैनर, है ना, मोबाइल ऐप है कैम स्कैनर। अब सपोज करो मैं अपनी एड इस पे नहीं दिखाना चाहता, तो मैं इसको सेलेक्ट करूंगा और मैं एडिट पे जाऊंगा और इसे मैं कर दूंगा या तो एक्सक्लूड फ्रॉम campaign या एक्सक्लूड फ्रॉम एड ग्रुप। अगर मैं एक्सक्लूड फ्रॉम campaign करूंगा तो इस campaign से ये प्लेसमेंट एक्सक्लूड हो गया। अब मैं अगर एक्सक्लूजन्स में जाऊं तो आप देखो यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे मेरी एड अब नहीं दिखेगी। मैं वापस आता हूं, अगर वेयर एड शोड, जो देखो यार है ना स्मॉल बिज ट्रेंड्स है, ये देखो द लल्लन टॉप डॉट कॉम पे दिख रही है। सपोज करो मैं इस पे नहीं दिखाना चाहता तो इसको मैं सेलेक्ट करूंगा और यहां से मैं कर दूंगा एक्सक्लूड फ्रॉम campaign. अब इस वेबसाइट पे मेरी एड नहीं दिखेगी।
ठीक है, तो ऐसे इजीली आप वो प्लेसमेंट देख सकते हो जहां जहां आपकी एड दिख रही है वो कहां दिखेगी, वेयर एड शोड में। और यहां से आप जिन जिन प्लेसमेंट्स पे नहीं दिखाना चाहते उन्हें सेलेक्ट करके आप एक्सक्लूड कर सकते हो, और जैसे ही आप एक्सक्लूड कर दोगे आपकी एड वहां नहीं दिखेगी और वो वो ऑप्शन दिखेंगे आपको एक्सक्लूजन्स के अंदर। ठीक है जी, तो बड़ी आसानी से आप ये चेंजेस यहां से कर सकते हो। ठीक है, thank you so much for watching this lesson.